सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पे। दोस्तों फटाफट से जुड़ जाइए, एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए। जितने मेरे भाई बहन हैं, जहां भी आप कर सकते हैं शेयर, इसे शेयर कर दीजिए सभी लोग, क्योंकि भाई ये वो सेशन है जिसमें हम लोग 6 मंथ current affairs के चुनिंदा current affairs पढ़ते हैं, जिनके एग्जामिनेशन में आने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। जीए बाय Piyush sir मेरा टेलीग्राम ग्रुप है दोस्तों, जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पे सर्च करके, ठीक है। बहुत सारे ग्रुप होंगे, उसमें जो सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर वाला ग्रुप होगा उसे ज्वाइन करना है आपको। पीडीएफ लिंक कंटेंट यहाँ पे आपको अवेलेबल होंगे, ठीक है दोस्तों। PSR10 कोड यूज करना है आपको प्लस Subscription के लिए। मेरा प्लस बैच आज ही से शुरू हुआ है दोस्तों, 13 अप्रैल से, जिसमें कि मैं पूरा जनरल स्टडीज पढ़ा रहा हूं, क्योंकि अब बैंकिंग में केवल general awareness नहीं आ रहा है कि बैंकिंग और current affairs से हो गया, अब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, हर इकोनॉमिक्स, हर चीज से क्वेश्चन आ रहा है। तो आज मैंने पढ़ाया है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सारी चीजें मैंने पढ़ाई हैं। एक बार आप लोग इस बैच को देखिएगा, इस बैच को एनरोल कीजिएगा, 11 बजे अपनी फीडबैक दीजिएगा और उस हिसाब से हम लोग इसमें और इम्प्रूवमेंट करने वाले हैं। आप लोग ये बताइएगा कि बैंकिंग current affairs और ये पहले पढ़ेंगे, आप लोग जो जीएस वाला पार्ट बाद में पढ़ेंगे या वो पहले पढ़ेंगे और बैंकिंग वाला बाद में पढ़ेंगे, ये सब कुछ आप लोग है जीए बाय Piyush sir कम-, में कमेंट करके भी बता सकते हैं और यहाँ पे भी बता सकते हैं, ठीक है। शाम को 5 बजे wifistudy 2.0 पे ये बेस्ट 200 सीरीज जो है हमेशा चलती रहती है, जो कि आपके जो भी एग्जामिनेशन नियरेस्ट होते हैं उसमें आपको current affairs में 100% नंबर दिला देती है, चाहे वो राज्य सरकार का ही पेपर क्यों ना हो, चाहे वो आईएएस का पेपर क्यों ना हो, चाहे वो बैंक का हो, ssc का हो या रेलवे का पेपर हो। दोस्तों 3 बजे Unacademy लर्नर ऐप पर अपनी क्लास होती है। इसकी टाइमिंग मैं थोड़ा चेंज करने की सोच रहा हूँ, क्योंकि 11 से 12:30 ये क्लास हो गई, तो इसलिए मुझे गैप नहीं मिल पा रहा है, तो इसलिए मैं इसको सोच रहा हूँ कि 5 बजे के बाद 6:30 बजे के करीब इस क्लास को मैं जो है शिफ्ट करूं, है ना, ठीक है। तो इस पर भी आप मुझे अपनी राय दे सकते हैं और बता सकते हैं। दोस्तों प्लस Subscription लेने पे आपको सारे बैचेस मिल जाते हैं जितने भी अवेलेबल होते हैं Unacademy ऐप पर, जितने भी अवेलेबल बैच होते हैं। दोस्तों कन्नड़, तमिल, तेलुगु इंश्योरेंस एग्जाम इनका भी जो है यहाँ पे दोस्तों वर्टिकल ओपन हो चुका है। दोस्तों प्लस Subscription लेने पर प्लस Subscription जो है इसको अगर आप लेते हैं तो यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा कि आपको केवल बैचेस ही नहीं मिलते एग्जामिनेशन के, आपके जितने भी teacher हैं उन सबका अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है। अगर 50 teacher है तो सबका, और हर सब्जेक्ट के 10-10 teacher है सबका एक्सेस, उनके सारे बैचेस का एक्सेस, टेस्ट जितने भी एग्जाम हैं उनके जो टेस्ट, जो एग्जाम आएंगे उनके भी टेस्ट, स्टडी मटेरियल, सारी चीजों का अनलिमिटेड एक्सेस आपको यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों। आइकोनिक फीचर भी है दोस्तों प्लस के साथ, जिसमें आपको प्रायोरिटीज मिलती है। आप आस्क डाउट फैसिलिटी का यूज करते हैं दोस्तों तो प्लस के ऊपर आइकोनिक वाले को प्राथमिकता मिलती है, उस पहले उसका सॉल्व होता है। ऐसे ही दोस्तों एक फीचर है कि आप अपने लाइव ऑनलाइन क्लास में अपने teacher से बात करके, जैसे ऑफलाइन में आप करते हैं वैसा मजा ले सकते हैं, यानी कि ऑफलाइन का मजा ऑनलाइन में यहाँ पे मिलता है। इसमें भी पहले आइकोनिक वाले का प्रॉब्लम सॉल्व होता है, फिर जो है प्लस वाले का। क्लियर है दोस्तों। तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ जो है कॉस्टिंग आती है जो दो साल वाले Subscription की, वो सबसे सस्ता पड़ता है, cost effective. PSR ten code use करने पे दोस्तों डिस्काउंट मिल जाता है आपको अठहत्तर सौ रुपये का, जो ये तीन सौ पच्चीस रुपये पर मंथ का है, ये आपको दस रुपये पर डे से भी कम की कॉस्टिंग आ जाती है डिस्काउंट के बाद। दोस्तों प्राइसेस जो है वो पंद्रह अप्रैल को बढ़ने वाले हैं। कब बढ़ने वाले हैं? पंद्रह अप्रैल। तो केवल दो दिन बचा है, आपको प्लस Subscription लेना है। तो ये जो प्राइसेस बीस परसेंट हाइक होगा और ये दस परसेंट का डिस्काउंट, तो करीब करीब तीस परसेंट का फायदा आपको प्लस Subscription में हो जाएगा। लेना है ही और लेना पड़ेगा ही, क्योंकि भाई दो साल का Subscription है और Unacademy के अलावा और कोई पे ऐसा नहीं है कि आपको इतनी सारी अनलिमिटेड एक्सेस दे दे। वो हर बैच के लिए अलग से पैसे लेंगे आपसे, बाकी चैनल वाले हर बैच के लिए अलग से पैसे लेंगे, हर टेस्ट के लिए अलग से पैसे लेंगे, स्टडी मटेरियल के लिए अलग से पैसे लेंगे, हर टीचरों के लाइव बैचेस के लिए अलग से पैसे लेंगे। तो भैया वो यहाँ पे आपको ये सबसे सही चीज लगती है कि यहाँ पे आप एक बार ले लिए, अब उसके बाद जो teacher आगे आएगा भी उसका भी बैच उसमें इंक्लूड हो जाएगा। कुछ भी इनअप्रोप्रिएट लगे दोस्तों तो आप जो है रिपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। मेरी क्लास यहाँ पे Piyush Singh नाम से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लाइव चैट में भी पिन किया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम का भी लिंक होगा और दोस्तों मेरे जो है Unacademy लर्नर ऐप का मुझे फॉलो करने के बाद आपको दोस्तों मिल जाता है यहाँ पे मेरे जो है नोटिफिकेशन पाने का एक जरिया। आप मेरे लेक्चर जब भी शुरू होंगे ये होगा। तीन बजे ये क्लास डेली होती है। इस क्लास को भी हम लोग जो है सोच रहे हैं कि पाँच से छः के बाद कुछ साढ़े छः बजे के करीब इसको जो है वो किया जाए, ठीक है।
और जीएस हम लोग इसमें भी इंक्लूड करेंगे, हर बैच में हम लोग जीएस को इंक्लूड करते चले जाएंगे क्योंकि अब नया पैटर्न उसी हिसाब से आ रहा है। दोस्तों एक आस्क डाउट चैलेंज आया हुआ है 17 अप्रैल तक, इसमें भी आप लोग भाग लीजिए, पूरा पार्टिसिपेट कीजिए। जो सबसे ज्यादा डाउट जो है अपलोड करेगा, आस्क डाउट सेक्शन में जाना है आपको, go to doubt and solution section Unacademy app पे, और वहां पे अपलोड कीजिए जो भी आपके डाउट्स के स्क्रीनशॉट हैं। वैलिड डाउट्स होने चाहिए दोस्तों। तो आपको जो टॉप 100 लर्नर्स हैं उनको यहाँ पे अमेजॉन का वाउचर मिलने वाला है, तो आप डाउट पूछिए और अमेजॉन का वाउचर जीतिए। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। मेडी बडी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे अपॉइंट किया गया? फार्म इजी के तो कौन बने थे? आमिर खान। अब मेड बडी के कौन बने हैं ये आप बताइए भाई। सर एनटीपीसी सीबीटी 2 नाइन्थ और टेंथ मई को है, तो आज उसका स्ट्रेटजी बता दो प्लीज, जीके कैसे पढ़ना है, कैसे ज़्यादा नंबर आ जाए। देखो रेलवे एनटीपीसी में आपका जीके, आप सीबीटी 1 का जो है अगर आप वो देखें, पूरा रिसर्च करें तो उस हिसाब से आपको बस सीबीटी 2 में चीज़ें मिल जाती हैं static gk में। अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि रेलवे में ये नहीं होता कि 6 महीने में से क्वेश्चन आ गया या आ, 3 महीने से क्वेश्चन आ गया। रेलवे में ये होता है कि वो पूछ लेगा जो बड़ी-बड़ी घटनाएं घटी हैं इस देश में, वो पूछ लेगा कि बताइए कि चंद्रयान कब गया, चंद्रयान 2 कब गया, मंगलयान कब गया, वो, वो हर बड़ी-बड़ी घटनाओं के बारे में वो पूछ लेगा, न्यूक्लियर के पहले विस्फोट के बारे में, वो न्यूक्लियर, तो वो उस current affairs को भी पूछता है जिसने भारत की दशा और दिशा बदल दी, जो भारत की महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, चाहे वो जीएसटी आया हो, चाहे वो जम्मू कश्मीर का जो है कि डिवाइड हुआ हो लद्दाख का, वो सारे वो इवेंट भी पूछता है जो पुराने हैं, जो बड़े हैं। तो जो रेगुलर चीजें आप पढ़ते हैं और उसको ध्यान में रखते हैं तो इन चीजों को जरूर पढ़िएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, मेडबडी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पे अमिताभ बच्चन को, अमिताभ बच्चन को मेडबडी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया। और सबसे बढ़िया, अगर कोई बुक ऐसी मार्केट में अवेलेबल हो सीबीटी 1 के पेपर जिसमें जो है कि दिए हो कि सीबीटी 1 अभी हुआ था, तो पिछले साल तो सीबीटी वन में क्या क्या क्वेश्चन आए थे, कौन कौन से एरिया से, एक बार अगर वो पेपर का आपको बुक मिल जाए, नोट्स मिल जाए, तो उससे एनालिसिस कर लो कि हमें सीबीटी टू की तैयारी कैसे करनी है, क्योंकि पैटर्न वही रहने वाला है। ठीक है, तो दोस्तों अमिताभ बच्चन तो हमारे क्वाइन डीसीएक्स फ्यूचर यही के भी जो है कि ब्रांड एम्बेसडर हैं आयुष्मान खुराना के साथ। ये मीराबाई चानू के साथ अमिताभ बच्चन जो है एमवे के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। और दोस्तों ये RBI के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं नीरज चोपड़ा जी के साथ, है कि नहीं। तो अब मेड बडी के भी यहाँ ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन, सदी के महानायक। दोस्तों 2022 में RBI द्वारा मनाए जा रहे फाइनेंशियल लिटरेसी वीक का थीम क्या था? तो दोस्तों जो फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया गया है, इसका जो थीम है वो है गो डिजिटल गो सिक्योर। क्या है? गो डिजिटल गो सिक्योर जो है 14 से 18 फरवरी के बीच में फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया जाता है, इसकी ये थीम रही है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। तो दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक 14 से 18 फरवरी को वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 के रूप में मनाएगा, जिसका थीम है गो डिजिटल गो सिक्योर। दोस्तों RBI की अगर बात की जाए तो RBI ने अभी सेल्फ हेल्प ग्रुप की कोलेट्रल फ्री लेंडिंग की लिमिट 10 लाख से बढ़ा के 20 लाख की है। इंडिया से नेपाल फंड ट्रांसफर की लिमिट पचास हजार से दोस्तों आपकी दो लाख की है इंडिया से नेपाल फंड ट्रांसफर के लिए। जो ई रूपी वाला है उसकी लिमिट दस हजार रुपये पर प्रीपेड वाउचर से बढ़ा के एक लाख रुपए प्रीपेड वाउचर कर दिए। आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम में दस हजार रुपये ट्रांजैक्शन लिमिट कर दी है और पांच ट्रांजैक्शन दिन भर में कर दिया है। दो सौ रुपये दोस्तों ऑफलाइन पेमेंट की, बिना इंटरनेट वाले पेमेंट की लिमिट कर दी है, जिसमें वैलेट में एक बार दो हजार रुपये से ज़्यादा नहीं रख सकते। एक चीज़ और एक तो मेरा प्रैक्टिकली है कि क्यूआर कोड के थ्रू जो पेमेंट होता है, कि क्यूआर कोड आपने जो है किसी ने आपको मोबाइल पे भेजा, आपने गैलरी से उस क्यूआर कोड को वो लिया और पेमेंट कर दिया किसी को, उसमें दो हजार रुपये से ऊपर का क्यूआर कोड वो नहीं जाता है। बात समझ में आ रही है? तो मेरे बच्चों, कल मेरे जन्मदिन पे आप लोगों ने जितनी वार्म विशेष दी और जितने आप लोगों ने जो है अच्छे अच्छे कमेंट किए, मैं आप सभी को भाई दिल से धन्यवाद देता हूँ। और बहुत <clears throat> मतलब मैं अपने आप को भाग्यशाली समझता हूँ कि मेरे इतने अच्छे अच्छे मेरे बच्चे हैं, चैंपियन हैं मेरे सब, काजू कतली कछुआ खरगोश, मतलब क्या बताऊँ। कुछ बच्चों ने तो <clears throat> बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट लिखे, दिल खुश हो गया, दिल मतलब मैंने अपने उसको व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाया, मेरा पूरा सब सर्किल ही कह रहा वाह क्या बात है सर, ये दौलत है जो आपने कमाई है, ये है असली दौलत जो आपने कमाई है। पैसा रुपया कुछ नहीं होता है, सोना चांदी कुछ नहीं, लेकिन ये जो बच्चे जो सेलेक्ट हुए हैं और वो जब आपको याद करते हैं, तो मैंने सेलेक्टेड बच्चों के ही व्हाट्सएप स्टेटस लगाए थे और सब वो जो याद करते हैं, देखो सफल होने के बाद कौन किसको याद करता है, लेकिन वो बच्चे भी जब आपको याद करते हैं और आपको अपनी सफलता का क्रेडिट देते हैं बैंक के चैम्बर में एसी कमरे में बैठ के, जहाँ पे हर आदमी जाके एक इगोइस्टिक पर्सन हो जाता है और बोलता है काउंटर नंबर बारह पे जाओ, लंच के बाद आना, चाय के बाद आना, लेकिन वहाँ से वो अपने गुरु को याद कर रहा है। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। शिव कुमार करे मैं कॉल किया आप उठाए नहीं। देखो मेरा काम था खाली thank you लिखने का, मैंने कल पूरा दिन ऑफ रखा खाली thank you लिखने में। अब मैं अगर बात भी करने लग जाऊंगा ना तो भाई साहब तो तो दस दिन लगेगा मुझे खाली खाली मैं thank you लिखने में मेरा जो है कि चला। अभी तो अपने टेलीग्राम ग्रुप पे हमने एक बार भी thank you लिखा ही नहीं, वहाँ तो अभी आप लोग को लिखना है, अभी मैं लिखूंगा खाली होके, ठीक है। तो दोस्तों पीएम केयर फंड ये जो है कोरोना के समय फंड आया था, कोरोना के समय दोस्तों ये पीएम केयर फंड आया था, जिसका फुल फॉर्म था citizen assistance and relief in emergency situation. Pratap प्रधानमंत्री आपदा राहत कोष की तरह ये फंड आया था दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। तो दस हजार नौ सौ नब्बे करोड़ रुपए जो है यहाँ पे दिए गए हैं पीएम केयर फंड के लिए। बात समझ में आ रही है? तो देखिए इसका फुल फॉर्म भी यहाँ पे लिखा हुआ है, प्रधानमंत्री senior assistance and relief in emergency situation fund. दोस्तों पीएम केयर फंड में जो पैसा आया है अभी तक वो इतना रुपया आया है। खर्च कितना हुआ इसमें से खाली तीन हजार करोड़ रुपए खर्च हुए थे। अब जो बाकी पैसा फंसा बचा हुआ है उससे जो है उन अनाथ बच्चों के नाम से दस दस लाख रुपए की एफडी कर देने की यहाँ पे जो है बात है, ठीक है, क्लियर है कि इस पैसे का यूज उन ऑर्फन चाइल्ड के लिए कर दिया जाए जो कि इसमें जो है जिनकी जो है माता पिता की जान चली गई कोरोना के चक्कर में, सेकेंड वेव में। तीन हजार नौ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। ये ऑडिटेड स्टेटमेंट है और ऑडिट करता है चार्टर्ड अकाउंटेंट जो कि सार्क एंड एसोसिएट है, दिल्ली की फर्म है, ठीक है।
वो इसका जो है ऑडिट इसलिए भी करता है क्योंकि इसके ऊपर लोगों ने बड़ी उंगली उठाई थी विपक्ष ने कि प्रधानमंत्री हैं, ये जो है कि आरटीआई के दायरे में नहीं आता। तो यह पहले से नहीं आता। आपदा राहत कोष कभी भी जो है कि आरटीआई के दायरे में नहीं आता, उसका कोई हिसाब नहीं होता, वो पैसा कहीं भी कभी भी खर्च किया जा सकता है। दोस्तों भारत के जल, लेकिन अब क्योंकि कांग्रेस विपक्ष में है तो अब उन्होंने इसको मुद्दा बना दिया, क्योंकि लाया हुआ उन्हीं का है आपदा राहत कोष। पीएम केयर फंड तो एक आपदा राहत कोष नया है जिसका नाम उन्होंने केयर फंड रख दिया। दोस्तों भारत के जल संकट को हल करने के लिए हाल ही में किस संस्था ने एक्वा मैप नामक जल प्रबंधन और नीति केंद्र की स्थापना की है? तो जल प्रबंधन और नीति केंद्र की स्थापना एक्वा मैप नाम से दोस्तों आईआईटी मद्रास ने की है। आईआईटी मद्रास दोस्तों भारत के बेस्ट इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में गिना जाता है। वैसे अभी क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में इंजीनियरिंग कैटेगरी में आईआईटी बॉम्बे को पैंसठ और आईआईटी दिल्ली को बहत्तरवां स्थान मिला है। टॉप हंड्रेड में यही दोनों थी। आईआईटी मद्रास इस बार वर्ल्ड रैंकिंग में नहीं थी, जहां पे मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हमें यूएसए को पहला स्थान मिला। दोस्तों आईआईटी मद्रास क्यों क्यों किन किन वजहों से न्यूज में रहा है, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि एशिया का पहला इंटरनेशनल मेमोरी स्टडी वर्कशॉप इसी ने किया था आईआईटी मद्रास ने। आईआईटी मद्रास ने दोस्तों नियो बोल्ट व्हील चेयर बनाया था जो बैटरी से 25 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चल सकता है। दोस्तों इसने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म ई सोर्स भी डेवलप किया था जो ई वेस्ट के प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए था। ई वेस्ट मतलब इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का वेस्ट। दोस्तों आईआईटी मद्रास इंजीनियरिंग में फर्स्ट आया था और ओवरऑल कैटेगरी में भी फर्स्ट आया था, जो इंडिया की रैंकिंग निकली थी इंडियन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। दोस्तों आईआईटी मद्रास ने सेंट गोबेन के साथ भी टाई अप किया है 100% रिन्यूएबल एनर्जी को अचीव करने के लिए। तो एक करोड़ रुपए दोस्तों यहाँ पे तीन साल में जो है सेंट गेबेन गोबेन जो है यहाँ पे आईआईटी मद्रास के रिसर्च पार्क को फंडिंग देगा। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आईआईटी मद्रास से रिलेटेड न्यूज। दोस्तों भारत ने प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को मार्च 2026 तक बढ़ा दिया। इस योजना के लिए छियालीस सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना किस मंत्रालय की प्रमुख पहल? अगर दोस्तों कोई नॉर्मल योजना अगर बढ़ी होगी तो वो 2026-27 तक के लिए बढ़ी होगी, जो कि फिनेंस कमीशन का साइकिल है। इसके बाद अगला फिनेंस कमीशन आ जाएगा। अभी कौन सा फिनेंस कमीशन चल रहा है? अभी कौन सा चल रहा है दोस्तों? वित्त आयोग कौन सा चल रहा है? दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, चौदहवां, है, पांचवां, छठवां, सतवां, आठवां, बताइए।
तो दोस्तों ये जो वित्त आयोग है इसका जो साइकिल है वो 2026-27 में खत्म हो रहा है। तो अभी जितनी भी योजनाएं हैं वहां तक के लिए बढ़ाती गई हैं। बस प्रधानमंत्री आवास योजना और जल जीवन मिशन को 2024 रखा गया है क्योंकि वो जल्दी से जल्दी करना है। पहले तो 2022 ही था आवास योजना का। तो दोस्तों ये किसान संपदा योजना जो है ये फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री मिनिस्ट्री जो है, खाद्य प्रसंस्करण विभाग, ये दोस्तों मंत्रालय जो है ये पहले था आपका उनके पास, हरसिमरत कौर बादल के पास, फिर अकाली दल किसान आंदोलन की वजह से विपक्ष में चला गया। तो अब दोस्तों जो है यहाँ पे आ, क्या कहते हैं, ये मंत्रालय उनको मिल गया था, क्या नाम है, प्रकाश जावड़ेकर जी को मिल गया था। लेकिन उसके बाद प्रकाश जावड़ेकर जी से तो सारा ही मंत्रालय ले लिया गया। अब जो है ये मंत्रालय चिराग पासवान के चाचा जी यानी रामविलास पासवान के भाई के पास चला गया है उनकी डेथ के बाद। तो पशुपति पारस जी जो है इसके मंत्री हैं, याद रखेंगे। हाजीपुर से आते हैं सांसद, बिहार से, जहां से कभी रामविलास पासवान ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था सबसे भारी मतों के अंतर से जीतने का। ठीक है, तो दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे सर मोदी जी हैं तो संपदा का कुछ ना कुछ फुल फॉर्म तो होगा ही, तो आपका सोचना बिल्कुल सही है। तो संपदा का फुल फॉर्म क्या है? Scheme from agro agro marine processing and development of agro processing cluster. तो दोस्तों ये संपदा का फुल फॉर्म है, बिल्कुल सही कहा। इस योजना को 2017 में अगस्त में लॉन्च किया गया था। ठीक है, क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। तो ये याद रखेंगे। तो इसको 2026 तक बढ़ा दिया गया है और 4600 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इसके लिए कितना पैसे आवंटित किए गए? 4600 करोड़ रुपए आवंटित किए गए। दोस्तों ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी एक ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट के अनुसार भारतीय जीवन बीमा निगम को विश्व स्तर पर बीमा ब्रांडों की सूची में कौन सा स्थान दिया गया है? India rank number one in digital scheme readiness. तो दोस्तों आप लोग को मैंने लिंक भेजा हुआ है प्लस कोर्स का, जीए बाई पीयूष से टेलीग्राम पे, जितने प्लस सब्सक्राइबर वाले हैं उसको इनरोल कर लो। इनरोल कर लोगे तो आपके स्टडी प्लानर में ऐड हो जाएगा वो मेरे सारे लेक्चर, और उसके नोटिफिकेशन भी तुमको प्रॉपर आने लगेंगे। सुबह ग्यारह बजे क्लास हो रही है, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, लाइव आना है सबको, क्योंकि वहां पे हम लोग हिस्ट्री से रिलेटेड बात करने वाले हैं, हम लोग पॉलिटी से रिलेटेड बात करने वाले हैं, तो वहां पे आपका लाइव आना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे भारतीय जीवन बीमा को ब्रांडों की सूची में जो है टेंथ स्थान दिया गया है, यानी कि सबसे जो पिंग एन एश्योरेंस है चाइना का, ये जो है आ, सबसे बड़ी जो है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है चाइना की, और टेंथ वैल्यूएबल जो है ये आपका एलआईसी है। लेकिन स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड के रूप में थर्ड स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड है, तो थर्ड स्ट्रॉन्गेस्ट और टेंथ वैल्यूएबल ब्रांड है एलआईसी। और दोस्तों जो है रिटर्न और ऑन जो है इक्विटी के नाम पे, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के नाम पे सबसे नंबर वन पे है हमारा एलआईसी। एलआईसी ने दोस्तों बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में जो है डीजी जोन बनाया है एलआईसी ने। एलआईसी का आईपीओ दोस्तों आने वाला है, थोड़ा सा मार्केट स्टेबल हो जाए तो आईपीओ इसका आने वाला था वैसे तो 11 तारीख को ही, लेकिन रोक दिया गया है अभी यूक्रेन वाले युद्ध की वजह से। मार्केट स्टेबल हो जाएगा तो फिर लाया जाएगा, ठीक है। दोस्तों बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में ही जियो ने अपना वर्ल्ड ट्रेड सेंटर भी ओपन किया है, ठीक है। एलआईसी ने दोस्तों आनंद ऐप इंस्टॉल जो है कि बनाया है एजेंट्स के लिए। आनंद का फुल फॉर्म है Atmanirbhar agent for new age business digital app. तो दोस्तों अगर हम लोग देखा जाए तो एक प्रगति ऐप भी है जो कि मैनेजर्स के लिए है, वहाँ के वो पॉलिसी को भी ट्रैक करे, एजेंट्स को भी ट्रैक करे, कस्टमर को भी ट्रैक करे। तो उस प्रगति का भी एक फुल फॉर्म है, वो मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, तो उस प्रगति ऐप का भी फुल फॉर्म है, ठीक है। एल आई सी फर्स्ट सितंबर 1956 को आई थी, मुंबई हेडक्वार्टर है। 245 कंपनियों को मर्ज करके दोस्तों इसे बनाया गया था एलआईसी को। मुंबई हेडक्वार्टर है, एम आर कुमार इसके हेड है और दोस्तों चार एमडी हैं इसके, एक है राजकुमार, एक है सिद्धार्थ मोहंती, एक है बीसी पटनायक, एक है आईपी मिनी, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो दोस्तों आईपीओ के लिए 10 मर्चेंट बैंक भी जो है कि नियुक्त कर लिए गए हैं, जहां से आईपीओ बेचे जाएंगे। जो लोग एनआईसी में निवेश करने को इच्छुक होंगे वो करेंगे। और दोस्तों अभी तो सारे डिजिटल जितने भी डीमेट अकाउंट खोलने वाली ब्रोकरेज कंपनियां इसी नाम पे डीमेट अकाउंट खुलवा रही हैं कि डीमेट अकाउंट खुलवा लीजिए, एलआईसी का आईपीओ आने वाला है, लगा दीजिएगा पैसा। तो सब इस समय पूरी दुनिया में जो नए नए जो शेयर मार्केट में भी नहीं है वो भी डीमेट अकाउंट खोल रहे हैं, खुलवा रहे हैं, क्योंकि डीमेट अकाउंट नहीं होगा तो शेयर अलॉट ही नहीं होगा, ठीक है। तो डीमेट अकाउंट होना बहुत जरूरी है। एलआईसी की जो वैल्यूएशन है दोस्तों वो करीब करीब चौसठ हजार सात सौ बाईस करोड़ रुपए है। अगर डॉलर में देखा जाए तो इसकी जो वैल्यूएशन है 8.656 बिलियन है। दोस्तों एलआईसी का आईपीओ आने के पहले सरकार ने यह बता दिया है कि एलआईसी में एफडीआई मात्र 20% ही है, क्योंकि एक सरकारी कंपनी है। सरकारी बैंकों में भी एफडीआई 20% ही होता है। प्राइवेट बैंक हो, इंश्योरेंस हो, उसमें एफडीआई भले 74% हो। दोस्तों RBI ने मई 2022 तक किस बैंक पर प्रतिबंध बढ़ा दिया है? तो दोस्तों जो है मिलात कोऑपरेटिव बैंक पर प्रतिबंध जो है RBI ने बढ़ा दिया है, ठीक है। मिलत कोऑपरेटिव बैंक दोस्तों देवनगिरी कर्नाटका का बैंक है। इस पर RBI ने अपनी प्रदत्त शक्तियां लगाई हैं और उसको जो है बंद कर दिया है। दोस्तों RBI के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी, ये 25वें गवर्नर हैं, 2018 में अपॉइंट हुए थे। 3 साल का कार्यकाल के बाद फिर से एक्सटेंशन मिल गया इनको 2021 में, अब 2024 तक ये चलेंगे। दोस्तों कोऑपरेटिव बैंकों में पीएमसी बैंक घोटाले के बाद से कोऑपरेटिव बैंकों पर शनि की वक्र दृष्टि पड़ी, जिसे RBI कहा जाता है, और RBI ने करीब डेढ़ हजार कोऑपरेटिव बैंकों को अपने कस्टडी में ले लिया। दोस्तों पीएमसी बैंक ने एचडीआईएल नामक हाउसिंग डेवलपमेंट कंपनी को पैंसठ सौ करोड़ रुपए नब्बे परसेंट पैसे दे दिए थे, जिसके बाद से <clears throat> RBI ने एक नियम बनाया कि अगर किसी सिंगल बोरोवर को पैसा देगा कोऑपरेटिव बैंक तो दोस्तों वो जो है पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं देगा, और अगर ग्रुप ऑफ बोरोवर को दे रहा है तो पच्चीस परसेंट से ज़्यादा पैसा नहीं देगा, वो भी टीयर वन कैपिटल का दोस्तों, वो भी टीयर वन कैपिटल का, टोटल कैपिटल का नहीं। और दोस्तों इसके साथ ही इनका जो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग टारगेट है वो भी चालीस परसेंट से बढ़ा के आपका पचहत्तर परसेंट कर दिया गया है ना, यानी कि रीजनल रूरल बैंक का जितना है वो उतना कर दिया गया, कोऑपरेटिव बैंक का भी, यानी जितना स्मॉल फाइनेंस बैंक का है उतना कर दिया गया कोऑपरेटिव बैंक का। पीएमसी बैंक घोटाले के बाद से ही दोस्तों डीआईसीजीसी की इंश्योरेंस अमाउंट भी एक लाख से बढ़ा के पांच लाख रुपए किया गया था, यानी एक बहुत बड़ा पीएमसी बैंक घोटाला बहुत बड़ा बेंचमार्क माना जा रहा है। पीएमसी बैंक को दोस्तों भारत पे और सेंट्रम ने एक बैंक ओपन किया, बारहवां देश का small bank Unity Small Finance Bank, उसने पीएमसी बैंक को अधिग्रहित किया है। उसको लाइसेंस ही इसी बात पे दिया गया था भारत पे को कि तुम बैंक खोलो ग्यारह सौ करोड़ से, जबकि स्मॉल बैंक तीन सौ करोड़ से ओपन होता है, ग्यारह सौ करोड़ से ओपन करो और पीएमसी बैंक को अधिग्रहित करो, तब हम तुमको लाइसेंस देंगे।
दोस्तों हाल ही में किस कंपनी ने regulated sector cloud offering develop करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ टाई अप किया है? तो दोस्तों रेगुलेटेड सेक्टर क्लाउड ऑफरिंग के लिए इन्होंने एल एंड टी कंपनी के साथ माइक्रोसॉफ्ट का टाई अप। एल एंड टी बड़े बड़े इक्विपमेंट्स भी बना करके भारतीय सेना को देती है दोस्तों। एल एंड टी ने दुनिया की सबसे बड़ी ऊंची मूर्ति भी बनाई है सरदार पटेल की। एल एंड टी ही बुलेट ट्रेन वाला काम भी देख रहा है जो मुंबई से अहमदाबाद तक बनने वाली है और जो सूरत में पहला स्टेशन बनेगा जिसका। तो दोस्तों L and T mutual fund asset management company को भी एक्वायर भी H S B C asset management company ने किया था। एसेट मैनेजमेंट कंपनी मतलब म्यूचुअल फंड कंपनी, ठीक है। तो दोस्तों जो है लार्सन एंड ट्यूब्रो के सीईओ हैं एस एन सुब्रमण्यम। कौन है दोस्तों? एस एन सुब्रमण्यम इसके जो है सीईओ हैं। ओके, क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने 2020-21 के लिए कुशल संसद सदस्य की कैटेगरी में 18वां दिवंगत माधवराव लिमये पुरस्कार प्राप्त किया है? तो ये दोस्तों नितिन गडकरी जी जो हमारे रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, नागपुर से आते हैं और इनको जो है लोग नितिन रोडकरी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नितिन रोडकरी भी कहते हैं। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो दोस्तों नितिन गडकरी जी एक से एक चीज लेके आ रहे हैं। अभी स्टील स्लैग से एक रोड बनाया भाई साहब सूरत में, स्टील के कचरे से भारत में एक पहला रोड बनाया है इन्होंने। एक से एक नई टेक्नोलॉजी और का भी यूज कर रहे हैं ये रोड कंस्ट्रक्शन में, और देश में इतने एक्सप्रेस वे, इतने अच्छे अच्छे इन्होंने रोड बना डाले। दोस्तों which is the first union territory to be in integrated with the national single window system? राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली के साथ इंटीग्रेट होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर है। मनोज सिन्हा जी ने एक से एक टाई अप किए हैं। आप लोग बताइए किन किन देशों से टाई अप हुआ है जम्मू कश्मीर का और किन किन बातों के लिए हुआ है, ये आप जरूर बताइएगा, मुझे इस बात का इंतजार रहेगा। तो दोस्तों ये सिंगल विंडो सिस्टम है, तो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया है जो इन्वेस्टर्स को गवर्नमेंट अप्रूवल लेने के लिए हेल्प करेगा। एक अपने जितने भी प्रोजेक्ट्स जो गवर्नमेंट इन्वेस्टर्स जो जम्मू कश्मीर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, चाहे वो यूएई हो, दुबई हो, चाहे आपका सऊदी अरब हो या नीदरलैंड हो या न्यूजीलैंड हो, अगर वहाँ की कंपनियाँ आती हैं, ऑस्ट्रेलिया हो, तो वो जो है यहाँ पे इंटीग्रेटेड सिंगल विंडो सिस्टम पे सारे अप्रूवल उनको मिल जाएंगे। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में यह इस यूनियन टेरिटरी की एक बहुत बड़ी छलांग है कि ये गया उसको दौड़ाओ मत, काम में उसको इजी कर दो। दोस्तों जो अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट है उसने एलआईसी के अध्यक्ष के रूप में एमआर कुमार के जो है कार्यकाल को दोस्तों मार्च 2023 तक के लिए बढ़ा दिया, मार्च 2023 तक के लिए बढ़ा दिया गया। और दोस्तों इनको अभी तो चेयरमैन हम कह रहे हैं जो हेड है, लेकिन जब आईपीओ आ जाएगा तो इन्हीं के पोस्ट का नाम जो है <clears throat> वो सीईओ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सीईओ हो जाएगा दोस्तों। अच्छा, अगर हम लोग बात करें दोस्तों अगले क्वेश्चन की, तो हाल ही में किस राज्य ने माझी वसुंधरा अभियान का समर्थन करने के लिए यूएनईपी के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए जो जलवायु परिवर्तन क्लाइमेट चेंज एक्शन को लागू करने की एक इनिशिएटिव है, इंप्लीमेंट करने की एक इनिशिएटिव है। तो दोस्तों यहाँ पे पर्यावरण मंत्री महाराष्ट्र के दिख रहे हैं, उद्धव ठाकरे जी के लड़के हैं दोस्तों आदित्य ठाकरे, और इतना अच्छा इन्होंने काम किया है इन्वायरमेंट को लेकर के, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके, फॉरेस्ट को लेके कि सीओपी 26 में इनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस के लिए जो भी कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टी 26 सम्मेलन, जलवायु सम्मेलन हुआ था ग्लासगो में, ग्लासगो स्कॉटलैंड में है, स्कॉटलैंड यूके में है, यूके के बोरिस जॉनसन यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री हैं। वहां पे महाराष्ट्र को ही एकमात्र राज्य था भारत का जिसको अवार्ड मिला था, भारत का एकमात्र राज्य जिसको जो क्या मिला था दोस्तों, अवार्ड मिला था। बात समझ में आ रही है, क्लियर? तो दोस्तों यहाँ पे जो है महाराष्ट्र की एक जो है पहल है, क्लियर है। तो दोस्तों यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम भी इन्वायरमेंट से रिलेटेड ही काम करता है। इसने विद्युत मोहन को young champion of the earth award दिया था। इसने कोचीन एयरपोर्ट को सोलर पावर इनेबल होने पर young champion of the earth award दिया था। इसने मोदी जी को और ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री को, अरे फ्रांस के पूर्व प्रधानमंत्री को दोस्तों इन्होंने जो है अवार्ड दिया था, राष्ट्रपति को, फ्रांस के राष्ट्रपति को और भारत के प्रधानमंत्री को इंटरनेशनल सोलर अलायंस डेवलप करने के लिए। इंटरनेशनल सोलर अलायंस में आज जो है 105वां मेंबर जो है नेपाल ऐड हुआ है। अभी नेपाल के राष्ट्र प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा आए भी थे। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो केन्या में है दोस्तों, नैरोबी में। कहाँ है? नैरोबी केन्या में है। ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों महाराष्ट्र की अगर बात की जाए तो मुंबई इसकी कैपिटल है।
मुंबई को आर्थिक राजधानी देश की कही कहा कहा जाता है। उद्धव ठाकरे यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर हैं। मिशन कवच कुंडल अभियान यहाँ चला दोस्तों, मिशन वात्सल्य योजना यहाँ चला, साइबर सेफ वीमेन पहल चला यहाँ पे, साइबर सेफ वीमेन पहल, शिव भोजन योजना, महात्मा ज्योतिबा फूले जन आरोग्य योजना, मी अन्नपूर्णा। कंट्रोल एस ने एशिया का सबसे बड़ा गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन दोस्तों यहाँ पे ओपन किया। दोस्तों पुणे में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, जिसके मालिक जो है साइरस पूनावाला को पद्म भूषण अवार्ड मिला। पुणे में सोलर कारपोर्ट के उद्घाटन किया गया दोस्तों। पुणे में राजीव गांधी जी के नाम से साइंस सिटी बनाई जा रही है। पुणे में जीएमआरटी है दोस्तों, सीडैक है पुणे में, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का हेडक्वार्टर है दोस्तों पुणे में। दोस्तों इंडिया का पहला biosafety level three containment mobile laboratory जो है ये नासिक में ओपन हुआ है। नासिक में, नासिक में दोस्तों कुंभ का मेला भी लगता है। और दोस्तों नागपुर में गोरेवाला जो जूलॉजिकल पार्क है उसका नाम बाला साहेब ठाकरे के नाम पे रखा गया है। एक एलएनजी प्लांट भी नागपुर में लगाया गया है। दोस्तों सलमान खान यहाँ के वैक्सीन के ब्रांड एम्बेसडर हैं। इंडिया का पहला urban pod Mumbai central railway station पे लगाया गया है दोस्तों। और एलआईसी ने अपना डीजी जोन यहाँ पे बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स से बनाया है। एक दोस्तों रूफ टॉप पे जो है कि एकदम थिएटर बनाया गया जहां आप अपनी कार लेकर के जा सकते हैं, कार में बैठ करके आप मूवी का मजा ले सकते हैं दोस्तों। क्या उसको ओपन एयर थिएटर ऐसे कहा जाता है, वो भी यहाँ बना है दोस्तों। यहाँ पे जियो ने जो है एक वर्ल्ड सेंटर भी बनाया है बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में। ठीक है, क्लियर है, याद रहेंगी ये सारी बातें। तो दोस्तों महाराष्ट्र में जो है आ, सफेद कांदे को जीआई टैग मिला, व्हाइट ओनियन को है जीआई टैग मिला था। जलगांव बनाना दोस्तों यहाँ का यूके एक्सपोर्ट हुआ था, वो जीआई टैग प्राप्त है। ठीक है, क्लियर है। नासिक में जो है वो बनता है, क्या कहते हैं, नोट छपते हैं, बिल्कुल सही बात है। नासिक, देवास, मैसूर, सालबुनी। मैसूर में अभी वर्णिका नाम से इंक प्रोसेसिंग यूनिट भी बना है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। और एक लर्निंग डेवलपमेंट सेंटर भी बना है, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। बीआरबी एनएमपीएल भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रा प्राइवेट लिमिटेड का हेडक्वार्टर जो मैसूर और सालबनी वाला प्रेस जिसके अंतर्गत आता है वो बेंगलोर में है। अभी बेंगलोर में दोस्तों रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का भी हेडक्वार्टर बना है। रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का हेड ऑफिस बेंगलोर में बन गया है और उसके हेड हैं क्रिस गोपाल कृष्णन। ठीक है, वेरी गुड।
मिशन वात्सल्य भी शुरू हुई है, वेरी गुड। जितने नए प्राइवेट बैंक हैं उनका हेडक्वार्टर यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल। वाटर टैक्सी की शुरुआत जो है यहाँ पे मुंबई में की गई है। सारे इंडिया वाले बैंकों का हेडक्वार्टर मुंबई में, वेरी गुड, ठीक है, बहुत अच्छा। तो दोस्तों इन्होंने कहा इंडिया वाले सारे का हेडक्वार्टर मुंबई में है सरकारी बैंकों का। तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है, बैंक ऑफ इंडिया का है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है, है कि नहीं, आईडीबीआई का है, आईसीआईसीआई का भी है, है कि नहीं। और दोस्तों इन्होंने कहा कि जितने नए प्राइवेट बैंक हैं उनका हेडक्वार्टर जो है, जितने नए प्राइवेट बैंक हैं उनका भी हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो बिल्कुल 1993 में प्राइवेटाइजेशन के बाद जितने भी बैंक आए हैं उन्हें RBI न्यू प्राइवेट बैंक कहता है और इसके पहले वाले को ओल्ड प्राइवेट बैंक कहता है। तो जितने भी न्यू प्राइवेट बैंक हैं, बंधन बैंक को छोड़ दो तो सबका हेडक्वार्टर मुंबई में है। बंधन बैंक कोलकाता में है। बाकी जो है आप लिखते चले जाओ, H D F C, I C I C I, Axis, I D B I, I D F C, Kotak Mahindra bank, Yes bank, development credit bank, Dhanlaxmi bank, जितना भी आप सोच सकते हैं बैंक, वो सबका हेडक्वार्टर कहाँ पे आएगा? आपका मुंबई में आएगा। ठीक है, क्लियर है। तो चलिए दोस्तों, ये आपका अभी 2022 में अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ था दोस्तों, इसमें जो है इंडियन टीम ने जीता है, जिस टीम के कैप्टन थे यश धूल। इन्होंने यूएई में जो है एक वो हुआ था एशिया कप अंडर 19 दोस्तों, वो भी जीता है और वर्ल्ड कप भी जीत लिया है। इसमें जो कोच थे वो हमारे वरिष्ठ खिलाड़ी इंडियन टीम में खेलने वाले जो है ऋषिकेश कानितकर जी है। ऋषिकेश कानितकर जी बहुत अच्छी बैटिंग करते थे अपने समय में, बड़े ही हैंडसम थे, बाल वाल उड़ गया तो वह उतने हैंडसम नहीं दिख रहे, लेकिन ये हैं बहुत हैंडसम आदमी।
तो दोस्तों ये जो है कोच भी थे, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। आपको ये बताना है कि ये जो अंडर 19 वर्ल्ड कप का फाइनल हुआ था ये किस देश में हुआ था, ये किस देश में हुआ था दोस्तों, आपको बताना है। बाकी ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ऑफलाइन जो लोग बाद में देखते हैं वो भी कमेंट किया कीजिए, कमेंट से भर दिया कीजिए सेशन को, एकदम टेंशन मत लिया कीजिए। तो अनिल अनिरुद्ध जी बहुत बहुत बधाई हो आपको। With your grace and hard work today joined my bank branch at Shimla Himachal Pradesh. Today was my first day, I am very thankful to you sir. Kaju katli आपको फर्स्ट सैलरी से। अरे वाह अनिल जी वाह, क्या बात है, दिल खुश कर दिया भाई, मजा आ गया। देखो मैंने क्या कहा था, मैंने क्या कहा था अभी तुमसे, जो कि अच्छे विद्यार्थियों की पहचान होती है। अनिल जी ब्रांच गए होंगे, आज पहला दिन था, तो वहां पे जब अपनी कुर्सी पे बैठे होंगे तो अगर उनको मेरी याद आई वहां से, और आज पहले दिन बैंक ज्वाइन करने के बाद मेरी याद आई, तो बस यही मेरी कमाई है। मैं तुमको अभी इस सेशन के पहले भी बोला था कि बस यही मेरी कमाई है और बस यही मेरी कमाई है और कुछ नहीं है। तो दोस्तों पैसा तो दुनिया कमा लेती है कुछ भी करके भी, लेकिन यार हम आप लोगों की ज़िंदगी में कुछ खुशियां ला पाएँ और कुछ आपकी सफलता में एक हमारा भी योगदान बन जाए, और बस यही मैं चाहता हूँ। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकूँ, क्योंकि भाई तुम्हें सफल तो बना दूंगा, मुझे सफल कौन बनाएगा, तुम बनाओगे। और मैं तुम्हें कंटेंट दूंगा, लेकिन तुम मुझे, मेरे हाथ पैर तुम लोग हो, तुम लोग मुझे हर जगह तक पहुंचाओ, चाहे फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, इस पाँच बजे वाले सेशन को वायरल कर दो एकदम, जितना दूर तक आप फैला सकते हैं, टेलीग्राम हो, जहाँ भी जितने भी ग्रुप्स हैं आपके, फेसबुक के, व्हाट्सएप के, इंस्टाग्राम पे, हर जगह फैला दीजिए। तो दोस्तों चलिए, बहुत बहुत बधाई हो अनिल जी, मज़ा आ गया। और आप लोग यार हमारे <clears throat> शान हैं, और आप लोग ऐसे ही सेलेक्ट होते चले जाएं और मुझे छोड़ते चले जाएं, क्योंकि किसी teacher के साथ बहुत विद्यार्थी भी बहुत दिन तक जुड़ा रहता है, तो ये उस विद्यार्थी का डिवोशन नहीं है, उस teacher का नकारापन है कि इतना दिन से वो बच्चा आपके साथ जुड़ा है तो अभी तक तुम सिलेक्शन नहीं करा पाए। तो मेरे साथ यही दुख है कि मेरा बच्चा मेरे से छः महीने एक साल से ज़्यादा जुड़ा नहीं रहता है, ठीक है। अगर कोई जुड़ा हुआ है तो उसका कुछ अलग रीजन हो सकता है कि वो या तो रेगुलर नहीं है, और या तो अभी वो ग्रेजुएट नहीं है, यही दो वजह होती है। तो दोस्तों आइए अब हम लोग जो है जो 11 बजे वाला सेशन जो मैंने नए पैटर्न के हिसाब से डिज़ाइन किया है उसको आप लोग जरूर इनरोल कर लीजिए प्लस कोर्स में। प्लस कोर्स का भी रेट परसों से बढ़ने वाला है, 15 तारीख से 20% उधर बढ़ जाएगा, 10% का इधर डिस्काउंट, 30% का फायदा है अभी आपको। और 11 बजे रोज क्लास हो रही है, आज वाली क्लास ले लीजिए, जो लोग नहीं लिए हैं अभी भी जाके ले लें, और उसमें मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए, क्योंकि मैं पहली बार हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी शुरू कर रहा हूँ, तो उसमें मुझे आपके फीडबैक की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए जो है वो जीएस वाला पार्ट मैं पहले रखूं, बाद में रखूं, मिक्स में रखूं, ये सब आप ज़रूर बताइएगा मुझे। ओके, चलिए, thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए, और love you all, bye bye, take care. सभी लोग सुबह 5:30 बजे आ जाना। ओके।